नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका mission UPSC में। फैक्ट फॉर प्रीलिम्स में हम 30 जून के करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे, जो प्रीलिम्स के हिसाब से तो इंपॉर्टेंट होंगे ही और डिफरेंट एग्जाम्स के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Gaganyaan mission, first news Gaganyaan mission से है कि गगनयान मिशन कोविड नाइन्टीन की वजह से डिले तो नहीं हो पाए हो जाएगा। तो गवर्नमेंट ने साफ कर दिया है कि गगनयान मिशन जो हम भेजने वाले हैं, मैन मेड मिशन है हमारा 2022 में, उसको इफेक्ट नहीं होगा कोविड के पेंडेमिक से। ये Indian National Space Promotion and Authorisation Centre ने डिक्लेयर कर दिया है दोस्तों। तो डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के अंतर्गत आता है इन स्पेस, जिसका हमने अभी नाम लिया Indian National Space Promotion and Authorisation Centre. तो ये जो हमारा मिशन है ये फर्स्ट ह्यूमन स्पेस मिशन है गगनयान मिशन, इसको कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट जिनका इंडिपेंडेंट चार्ज है, और जो development of north eastern region के एमओएस है, मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, पीएमओ में, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में, personal public grievance, pension, atomic energy के जो मिनिस्टर हैं, इन सब चीज़ों का मंत्रालय इनके पास है, जितेंद्र सिंह के पास। इन्होंने डिक्लेयर कर दिया है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से गगनयान मिशन को कोई इफेक्ट नहीं होगा। ठीक है, तो इन स्पेस क्या है, Indian National Space Promotion and Authorisation Centre, ये कैबिनेट ने क्लियर कर दिया है इसके प्रपोजल को कि गगनयान मिशन में कोई भी दुविधा नहीं आनी चाहिए। और इन्होंने इस बात को भी रखा है कि इसरो में प्राइवेट सेक्टर आने चाहिए, जैसा कि वर्ल्ड में एक स्पेस एक्स कंपनी है, ये इलोन मस्क की कंपनी है, ठीक है, और आपकी वर्जिन गैलेक्टिका कंपनी है, तो ये सब कंपनी है, वन वेब कंपनी है, ये सब कंपनीज जो हैं स्पेस में काम कर रही हैं, बहुत हाईली प्रोडक्टिविटी प्रोडक्टिविटी प्रोडक्ट काम कर रही हैं ये कंपनीज, जो आने वाले समय में बहुत फाइनेंशियली बेनिफिट देगा इन प्राइवेट कंपनीज को। ठीक है, और ये क्या करती है इन स्पेस कि जो ब्रेन ड्रेन होता है, जो हमारे बड़े-बड़े साइंटिस्ट हैं वो दूसरे देश में जाके अपना काम करते हैं, उस देश में अपना योगदान देते हैं, तो वो चीज़ हमारे देश में ही वो अपना योगदान दे। ठीक है, तो ब्रेन ड्रेन होने से ये इन स्पेस बचाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम यूथ को एनकरेज कर पाएँ। गगनयान मिशन के बारे में बात करते हैं। जीएसएलवी मैक थ्री इसके अंदर होगा, लॉन्च होगा ये। और इसमें क्या होगा दोस्तों, हमारे क्रू मेंबर्स जाएंगे और स्पेशली तीन क्रू मेंबर्स की बात हुई है। अभी हम देखते हैं कि क्या होगा इसमें।
ठीक है, तो गगनयान मिशन के जो चैलेंजेस होंगे गौर, अ, इन स्पेस के सामने वो क्या-क्या होंगे कि जो इसरो का म-, मिशन है, हमने मार्स और मून पे तो भेजे थे, तो इसमें जो स्पेस का हमारा एटमॉस्फेयर है, अर्थ का एटमॉस्फेयर है, वो ही हम प्रोवाइड कर पाए उस जगह भी एस्ट्रोनॉट्स को, और एस्ट्रोनॉट्स की जो किट्स होंगी उसको हम हाईली, अ, डेवलप्ड कर पाए जिससे उन्हें कोई दुविधा ना हो, और आसानी से हम जो प्री डिटरमाइंड पोजीशन होगी वहां पर उस एस्ट्रोनॉट को उतार पाए दोस्तों। तो कुछ कुछ इसमें चैलेंजेस हैं हमारे गगनयान मिशन में इसरो के सामने दोस्तों। ठीक है, इसरो के जो अदर मिशन है, एक तो चंद्रयान 3 लूनर मिशन, और, अ, लूनर मिशन जो है, अ, प्लान्ड है 2021 के लिए, जिसमें लैंडर होगा, रोवर होगा और प्रोपोर्शनल सिस्टम होगा, जिससे जो मॉड्यूल है वो कैरी कर पाए और, अ, जो ऑर्बिटर है वो फुली ऑपरेशनलाइज्ड हो जाए प्रीवियस ऑर्बिटर में जाके दोस्तों। नेक्स्ट न्यूज है PM formalisation of micro food processing enterprises. जो ये उद्योग थे, जो फल वाले थे, सब्जी वाले थे, तो इनको कोविड नाइनटीन की वजह से बहुत दुविधा हुई, बहुत फाइनेंशियली लॉस हुआ। तो पीएम ने, प्राइम मिनिस्टर, अ, एक, अ, ऑफ-, अ, ऑफिस से एक स्कीम जारी करी गई है, formalisation of micro food processing enterprising scheme, जिसे पीएमएफएमई स्कीम कहा गया। इसमें क्या होगा, ये ministry of food processing industry के द्वारा लॉन्च करी गई है। मिनिस्टर कौन है फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के? हरसिमरत कौर बादल। ठीक है, ये पंजाब से आती हैं। अ पार्ट ऑफ आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर भारत का ये पार्ट है। और इसके डिटेल क्या है इसे स्कीम की, इसका एम है कि फाइनेंशियली, टेक्निकली और बिजनेस सपोर्ट देना जो माइक्रो फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेज हैं दोस्तों। और ये स्कीम जो है सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है। ठीक है, कि सेंट्रली स्पॉन्सर्ड का मतलब मैं आपको बताता हूं कि कुछ खर्चा स्टेट्स उठाएंगे और कुछ खर्चा गवर्नमेंट, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट उठाएगी। ठीक है, अगर ये सेंट्रली सेक्टर स्कीम होती तो पूरा खर्चा सेंट्रल गवर्नमेंट उठाती दोस्तों। ठीक है, तो ये इंप्लीमेंट करी जाएगी 5 साल के लिए, 2021 से लेकर 2024-25 फाइनेंशियल ईयर तक। 10,000 करोड़ का आउटले दिया जाएगा। इसमें बताया गया है कि 60-40 का रेशियो होगा सेंटर स्टेट के बीच में, 90-10 का रेशियो होगा नॉन नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स जो हमारी सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश है ये सब, और हिमालयन स्टेट्स के बीच में, और 60-40 का रेशियो होगा यूटी विद लेजिस्लेचर, मतलब दिल्ली और पुडुचेरी, जहां पर लेजिस्लेचर भी है और यूटी भी है, दिल्ली, पुडुचेरी और आपका जम्मू एंड कश्मीर भी अब से। ठीक है, और और जो 100% होगा वो यूटीज में होगा जो जहां पर लेजिस्लेचर नहीं है। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट को अप्रोच करा जाएगा कि जिस एरिया में जो फैसिलिटी, जो प्रोडक्टिविटी जिसकी ज्यादा हाई है और वो एरिया उसके लिए मशहूर है तो उसको बढ़ावा दिया जाएगा। और क्रेडिट लिंक कैपिटल सब्सिडी भी दी जाएगी, मतलब कि आप क्रेडिट ले सकते हैं और अपने उद्योग को चला सकते हैं और फिर उस पर आपको सब्सिडी मिलेगी, ठीक है। और फोकस करा जाएगा कि कैपेसिटी बिल्डिंग हो पाए। एक इंफ्रास्ट्रक्चर अगर तैयार हो गया ना, एक मैकेनिज्म तैयार हो गया दोस्तों, तो बहुत इजी हो जाएगा लोगों के लिए अपनी सप्लाई चेन को मैनेज करना, ठीक है। जो एक्सटेंशन था हमारा ऑपरेशन ग्रीन, मतलब वेजिटेबल को ऊपर था ये सारा ऑपरेशन हमारा, तो इसको अब टोमेटो, अनियन, पोटैटो से हमने पेरिशेबल फ्रूट्स और वेजिटेबल की तरफ लगाया है, ठीक है। Tomato, onion, potato to total, कि हम अब उस पे भी बात करेंगे फ्रूट्स पर, ठीक है। ये इंप्लीमेंट करा जा रहा है ministry of food processing industry के द्वारा, ठीक है। तो इसमें जो फ्रूट्स को जो ग्रो करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं, और लॉकडाउन की वजह से उनकी सेल में जो डिस्ट्रेस आई उनको फायदा मिलेगा दोस्तों। ऑपरेशन के बारे में बात करते हैं कि इस स्कीम का जो ऑपरेशन है वो किस प्रकार होगा। जो सरप्लस प्रोडक्शन एरियाज हैं उनको कंजम्पशन सेंटर्स में लिया जाएगा कि किस प्रकार से उनकी और प्रोडक्टिविटी बढ़े और उनकी जो प्रोड्यूस हुआ है उसका सप्लाई कैसे करें, ठीक है। और मार्केट को, सरप्लस प्रोडक्शन को मार्केट तक पहुंचाया जाएगा कि किस प्रकार से हम उसकी सप्लाई चेन को अच्छे से मैनेज कर पाए दोस्तों। तो ऑपरेशन ग्रीन था टोमेटो, अनियन, पोटैटो का, और अब हम वेजिटेबल की तरफ भी, सॉरी फ्रूट्स की तरफ भी मूव कर चुके हैं। नेक्स्ट न्यूज है INST, synthesized inorganic organic hybrid compound. INST का मतलब क्या है? Institute of nano science and technology, ये मोहाली में है, चंडीगढ़ में। हम इसकी थोड़ी सी बात करते हैं, ठीक है। इसने क्या करा, ये एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है और किस मंत्रालय डिपार्टमेंट के अंदर आता है? Department of science and technology, government of India, ठीक है। तो जो ब्रेस्ट, लंग, लीवर सेल्स होते हैं उनके लिए एक अलग से मेटलो ड्रग्स बनाने की तरफ ये पॉसिबिलिटीज हैं कि आगे की तरफ काम कर रहे हैं, ठीक है। हाइड्रोथर्मल मैटर की मेथड की को ये यूज करेंगे जो इन विट्रो टेस्ट में मददगार होगा, टेस्ट को बनाने में और टेस्ट की मेकिंग करने में दोस्तों, ठीक है। अब इसमें कहा गया है कि आईएनएसटी मोहाली के बारे में बात करी जाती है। इसका ऑब्जेक्टिव है कि इंफ्रास्ट्रक्चर और मैन पावर पे काम करना। इसका नाम ही है नैनो टेक्नोलॉजी। नैनो मतलब कि हम छोटी चीज से भी बड़ा उससे कैसे हम उसका फंक्शंस ले सकते हैं, ठीक है। तो एनहांस रिसर्च एक्टिविटी इंक्रीज करना इसका फंक्शन है, ऑब्जेक्टिव है कि रिसर्च में अपना काम करे और स्टूडेंट को पीएचडी प्रोग्राम कराए, ट्रेनिंग कराए और जो लीडिंग साइंटिस्ट हैं डिफरेंट वर्ल्ड के, उनके साथ इंटरेक्शन करके रखे कि भाई वो किस किस फील्ड में काम कर रहे हैं और हमको किस प्रकार से कार्य आगे की तरफ बढ़ाने हैं। ट्रेनिंग कोर्सेज चलाती है और लेबोरेटरी टेक्निक्स को भी ये डेवलप करती है दोस्तों। सेमिनार ऑर्गेनाइज करती है। ये जो पॉइंट्स हैं, अगर ये क्वेश्चन पेपर में आएंगे तो आप जरूर टिक कर आएंगे। ये एक बेसिक पॉइंट्स हैं कि इंटरनेशनल और नेशनल सेमिनार, अ, कॉन्फ्रेंसेस करती है और इनोवेटिव चैलेंजेस मेथड को ये आगे बढ़ावा देती है और, अ, जो हमारा साइंटिफिक टेम्पर है, पेपर है, उसको हाई, हाई की तरफ कैसे लेके जाएं उस पर भी ये काम करती है दोस्तों। और public and media about the advantages and safeguard in nano technology and technology, कि पब्लिक को अवेयर करने के लिए भी ये आगे की तरफ कदम उठाती है I N N, I N S T द्वारा। विजन यही है कि इंडिया को एक रिसर्च के प्रोग्राम में आगे बढ़ाया जाए, स्पेशली नैनो टेक्नोलॉजी के, तो हम कंट्रीब्यूट कर पाए सोसाइटी को एग्रीकल्चर के फील्ड में, मेडिसिन के फील्ड में, एनर्जी के फील्ड में और एनवायरनमेंट के फील्ड में। मिशन क्या है इनका कि अच्छे से हम इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी को डेवलप कर पाएं और आउटस्टैंडिंग साइंटिस्ट को हम कंट्री को दे पाएं जो डिफरेंट ब्रांच में साइंस के काम करेंगे। इसमें इंजीनियरिंग जो होगी, मतलब आपकी नैनो साइंस और टेक्नोलॉजी में जो हम चीज़ों को डेवलप करेंगे, टेक्नोलॉजी को डेवलप करेंगे, उसका हम एक जॉइंटली वर्क के साथ, डिसिप्लिनरी मेथड के साथ उसको प्रोजेक्ट को बनाएंगे, जिससे एग्रीकल्चर नैनो टेक्नोलॉजी बढ़ेगी, मेडिकल नैनो टेक्नोलॉजी बढ़ेगी और जो एनर्जी और एनवायरनमेंट नैनो टेक्नोलॉजी है वो भी इंक्रीज होगी दोस्तों। नेक्स्ट न्यूज है ई संजीवनी ओपीडी। इसका मतलब क्या है दोस्तों कि लॉकडाउन की वजह से जो पेशेंट्स हैं या जिनको थोड़ा बहुत फीवर है वो हॉस्पिटल्स नहीं जा रहे हैं, डॉक्टर्स के पास नहीं जा रहे हैं। और कहीं-कहीं ऐसी न्यूज़ेस भी आई हैं कि डॉक्टर भी, आ, मतलब एडमिट करने से मना कर रहे हैं। तो इसमें क्या करा गया है, एक संजीवनी ओपीडी एक ये, ये वेबसाइट है ministry of family and health affair ने W W dot Sanjeevani O P D dot in, ये नेशनल ऑनलाइन पेशेंट्स को देखा कर, देखेंगे, इसमें डॉक्टर होंगे, उनसे हम कंसल्ट कर सकते हैं, अपनी दिक्कतों को बता सकते हैं और ये हेल्पफुल होगा कोविड नाइनटीन के टाइम में जब तक कोरोना चल रहा है। और कोरोना दोस्तों तब तक चलेगा जब तक इसकी वैक्सीन नहीं बनेगी, और वैक्सीन पे काम जारी है डिफरेंट कंट्रीज के द्वारा। नेक्स्ट न्यूज है कि गोल्ड के जो नैनो पार्टिकल्स हैं उनको, अ, एंटार्क्टिका बैक्टीरिया से, अ, सिंथेटाइज करा गया है जो थेरेप्यूटिक यूज के लिए काम आएंगे। तो कंटेस्ट ये है, national centre for polar and ocean research, नोकपार and the Goa university ने सिंथेटाइज गोल्ड नैनो पार्टिकल्स को सक्सेसफुली किया है। इसमें क्या है, जो ये थेरेप्यूटिक एजेंट किस किस में काम आएंगे, क्लिनिकल ट्रायल्स में काम आएंगे, anti cancer, antiviral, anti diabetic and cholesterol lowering drugs. और जो जीएनपी है दोस्तों, आ, गोल्ड नैनो पार्टिकल्स ये ten to the power minus nine इनकी पावर होती है, थेरेप्यूटिक इमेजिंग में काम आते हैं और फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टीज में भी ये यूनिक होते हैं और इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज में भी बहुत काम आते हैं दोस्तों। तो गोवा यूनिवर्सिटी ने और नॉकपार ने इसको डेवलप किया है, याद रखिएगा। प्रोजेक्ट प्लेटिना ये क्या है कि जो पेशेंट्स ठीक हो चुके हैं प्लाज्मा थेरेपी से, तो प्रोजेक्ट प्लेटिना उसका एक आ, मतलब एडवांस स्टेज है। देखते हैं क्या कंटेस्ट है। जो world largest convalescent plasma therapy trial project चल रहे हैं उसको प्रोजेक्ट प्लेटिना कहा गया है। इसमें क्या होगा, जो कोविड नाइनटीन के जो पेशेंट्स हैं दोस्तों, तो उनके लिए अभी ड्रग और ट्रीटमेंट अच्छे से देना संभव नहीं हो पा रहा है, तो इस थेरेपी ने बहुत अच्छे से काम किया है और ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर रहे हैं स्टेट के अंदर और इसकी जो पूरी कॉस्ट है वो महाराष्ट्र गवर्नमेंट उठा रही है दोस्तों, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, जो पर्सन रिकवर कर चुके हैं कोविड नाइनटीन से वो अपने प्लाज्मा को डोनेट करेंगे जो इन्फेक्शन से कोविड नाइनटीन से सक्सेसफुली कर चुके हैं। फिर इस प्लाज्मा के द्वारा उनको देखा जाएगा और जो अदर पर्सन्स हैं उन जो इस टाइम कोविड नाइनटीन से ग्रस्त हैं, इन्फेक्टेड हैं, उनको इसमें मदद मिलेगी, एंटीबॉडीज क्रिएट करी जाएंगी जिससे उनका कोविड नाइनटीन जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें रिसर्च चलती रहेंगी दोस्तों जब तक वैक्सीन नहीं बनेगी। इंपॉर्टेंट बातों को हमको ध्यान रखना है जिससे हम Current Affairs में टिक कर पाएं और अपने क्वेश्चन को ठीक कर पाएं। तो इसकी जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। मैं इस लेक्चर को यहीं पे कंक्लूड करता हूं। Thank you, thank you everyone.